Hello and good morning my dear students. So welcome to all. कैसे हैं आप सब? I hope you all well. I am Nandini ma'am. So today I am discussing your subject is jurisprudence. और आजकल जो हम अपना टॉपिक पढ़ रहे हैं, मतलब चैप्टर पढ़ रहे हैं, वो है हमारा medicinal and toilet preparation act 1955। Because students ये हमारा चैप्टर थोड़ा लेंथी था तो इसको वीडियो के हमें दो तीन पार्ट्स में बनाना पड़ गया। सो I hope आप कंटिन्यू इनके सारे पार्ट्स को देखे होंगे और आपको समझ में भी आया होगा। और आज हम medicinal and toilet preparation act 1955 का लास्ट टॉप, लास्ट जो पार्ट है, Part-3 पढ़ने जा रहे हैं। सो, जो भी टॉपिक अब हमारा बचा था रिमेनिंग, वो हम पढ़ेंगे Part-3 में। So let get started students, see medicinal and toilet preparation act Part-3। आइए पढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स, अभी तक हमने पढ़ा था medicinal and toilet preparation act का पार्ट 1 एंड Part-2, और आज के टॉपिक में हम अपना Part-3 पढ़ने जा रहे हैं जिसमें हम देख रहे हैं बॉन्डेड लेबोरेटरीज। वैसे तो शॉर्ट इंट्रोडक्शन हम इनका प्रीवियस वीडियोस में देख चुके हैं, लेकिन बॉन्डेड लेबोरेटरीज होती क्या है, किसको हम बोलते हैं कि ये बॉन्डेड है और ये नॉन बॉन्डेड लेबोरेटरीज है। बॉन्डेड लेबोरेटरीज हमारी वो होती है जिसमें पूरी तरीके से हमारे गवर्नमेंट का कंट्रोल होता है, मतलब जो भी रूल्स रेगुलेशन एंड गाइडलाइंस होती हैं वो पूरी हमारी गवर्नमेंट से कंट्रोल होती है, उनके अंडर में होती हैं और सारा कुछ जो है हम उन्हीं के हिसाब से करते हैं। जो भी रूल्स रेगुलेशंस है वही फॉलो करने होते हैं। सो हम देख लेते हैं कि रिक्वायरमेंट क्या-क्या होती है कि बॉन्डेड लेबोरेटरी यानी कि गवर्नमेंट से प-, जब हम बॉन्डेड लेबोरेटरीज की बात कर रहे हैं तो कौन-कौन सी ऐसी रिक्वायरमेंट है जो कि होनी चाहिए। स्पिरिट स्टोर, एक अलग स्पिरिट स्टोर होना चाहिए। Rooms for the manufacture of the medicinal preparation, जो भी हम medicinal प्रिपरेशन करने जा रहे हैं उसका एक, अ, सेपरेशन हमारे पास होना चाहिए। Rooms of the storage and finish of the medicinal preparation, मतलब मैन्युफैक्चरिंग करने का जो एक एरिया है वो अलग है, और मैन्युफैक्चरिंग के बाद जब किसी भी प्रोडक्ट की मैन्युफैक्चरिंग कंप्लीट हो गई है तो उसको एक स्टोर करने का हमारे पास अलग से स्पेस होना चाहिए। Separate room for the manufacture और Toilet Preparation. अब दो तरीके से हमारी प्रिपरेशन है, एक हमारी Toilet Preparation है और एक हमारी हो गई medicinal प्रिपरेशन। तो दोनों को बनाने का परमिशन तो हमारे पास है, लेकिन ऐसा नहीं कि सारी चीज़ों को आप मैशअप करके कहीं पे भी छोड़ देंगे। तो medicinal प्रिपरेशन को और Toilet Preparation को अलग-अलग रखने के लिए हमारे पास सेपरेशन भी होना चाहिए, ताकि जब भी हमें ज़रूरत पड़ती है दोनों चीज़ों को हम आसानी से सेपरेट हैं तो हम उन्हें जस्टिफाई कर सकते हैं, देख सकते हैं और अपने आगे के लिए यूज़ कर सकते हैं। Rooms for the storage of the finish toilet preparation, मतलब फिनिशिंग के बाद भी जो है हमें उसका एक अलग से स्टोरेज चाहिए medicinal के लिए भी और हमारे Toilet Preparation के लिए। The pipes and sink wash basin should be connected with the general drainage of the laboratory. जो भी हमारी इंडस्ट्री है, मैन्युफैक्चरिंग एरिया ऑर्गेनाइजेशन है, उसमें जो भी हमारे सिंक है, पाइप्स है, या जो भी हमारा वेस्टेज है उसका ड्रेनेज जो है वो प्रॉपरली तरीके से होना चाहिए। इस बात का हमें खास ख्याल रखना है। The The arrangement of the gas and electric connection should be there, supply should be cut off the end and days work. अब जो भी हमारी मैन्युफैक्चरिंग के में जो भी मशीनरी यूज़ हो रही है, जो भी काम चल रहा है, तो उसमें जो भी हमारी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह सप्लाई हो रही है उसके प्रॉपरली कनेक्शन होने चाहिए और जब भी हमें उनका यूज़ है तो हम उनको वर्किंग पे रखेंगे, अदरवाइज हमें उन्हें ऑफ रख देना चाहिए, जिससे हम दोनों चीज़ों को बचा सकते हैं। मतलब एक हम तो इलेक्ट्रिसिटी भी सेव कर सकते हैं और अननेसेसरली अगर हम किसी भी चीज़ का कंजप्शन ज़्यादा करेंगे तो वो हमारे लिए फाइनेंशियली के साथ साथ अलग से भी जो हार्मफुल होती है। सो, ये सब सारे पॉइंट्स आ जाते हैं हमारे जो भी है बॉन्डेड लेबोरेटरीज में। अब हम बात करते जाते हैं कि जो नॉन बॉन्डेड लेबोरेटरीज है वो क्या होती है। The manufacture and sale of non bonded laboratory should be connected between the sunrise and sunset only the Sundays and hours to be make fix of the excise commissioner. अब जो नॉन बॉन्डेड लेबोरेटरी है वो पूरी तरीके से हमारी देखो गवर्नमेंट के परमिशन से हम काम तो करते हैं, मगर हम जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो गवर्नमेंट के फॉलो करते हैं। एक तरीके से हम कह सकते हैं सरकारी एंड नॉन सरकारी जो संस्था होती है वो कि गवर्नमेंट से पूरी ऑथराइज जब काम चल रहा है तो वो हमारा बॉन्डेड में आ गया, और गवर्नमेंट के परमिशन ले करके अगर हम कोई काम कर रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, तो उसका जो रूल्स एंड रेगुलेशन गाइडलाइंस है वो हमारी नॉन बॉन्डेड लेबोरेटरीज में आ जाएंगी। सो अब हम बात करते हैं ऑफिसेंस एंड पेनल्टीज क्या क्या है कि जो भी हमारा medicinal एंड Toilet Preparation है, failure of following the condition. अब कोई भी कंडीशन है मैन्युफैक्चरिंग या फिर सेल या फिर पोसेशन, अगर आप medicinal एंड Toilet Preparation का है और उसमें आप, आपके लाइसेंस फेल्योर होने की कंडीशन है, उसमें इम्प्रिजनमेंट जो है वो हमें सिक्स मंथ का मिलेगा और जो जेल है वो मतलब जेल है वो हमें सिक्स मंथ की है और जो जुर्माना है वो हमारा दो हज़ार का है। इसी तरीके से डिस डिसऑर्डिनरली अगर हम कीपिंग या स्टॉक अकाउंट को कुछ रखते हैं तो हमारा फाइन जो है वो दो हज़ार या उससे ज़्यादा का भी हो सकता है। इलीगल सेल या फिर ड्यूटेबल गुड्स का ऐसा कुछ पाया जाता है जो कि इलीगली हम काम कर रहे थे तो उसका जुर्माना एक हज़ार है या उससे ज़्यादा भी है। फॉल्स इन्फॉर्मेशन अगर किसी भी ऑफिसर के थ्रू ऐसी पाई जाती है तो उसका जुर्माना बीस हज़ार रुपये और फेल्योर होता है कोई भी प्रोवाइड लॉकिंग फैसिलिटीज़ अगर है तो उसका जुर्माना जो भी हमारी प्रोवाइड लॉकिंग फैसिलिटीज़ है उसका हमें टू हंड्रेड जो है वो चार्जेस पे करना पड़ेगा। इसके अलावा फेल्योर टू do duty, ये जो हमारे ऑफिसर्स आते हैं एक्साइज ऑफिसर्स, ये चेक करते हैं। अब उसमें अगर अपनी ड्यूटी पे कोई जो है वो नहीं पाया गया है, फेल्योर की कंडीशन पाई जाती है, तो उसमें जो जेल है हमारी वो तीन महीने की है और जो जुर्माना है फाइनेंशियली वो भी मतलब तीन महीने की जेल और जो जुर्माना है वो दोनों भी हो सकता है या उनमें से कोई एक पनिशमेंट, ये भी डिपेंड करता है कि आपका जो जुर्म है वो कैसा था। एंड डिस्क्लोजर इन्फॉर्मेशन अगर कोई ऐसी पाई जाती है जिसको आपने डिस्क्लोज कर दिया है तो उसका एक हज़ार रुपये का चार्जेस है। और जो मिसलेनियस इन्फॉर्मेशन होती है उसमें हमारी आ, सारी चीज़ों को हम ओवरऑल देखते हैं, पता करते हैं, और मिसलेनियस ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन मिलती है तो उसमें जो हमारी जेल है वो दो साल तक की है और जो जुर्माना है वो दो हज़ार का या फिर इनमें से दोनों में दोनों भी आपको जो सज़ा है वो दी जा दी जा सकती है या फिर कोई एक। तो ये भी डिपेंड होता है हमारे कि हमारा जो है वो ऑफेंस जो है वो हमारा क्राइम जो है वो किस तरीके का है। सो स्टूडेंट्स हमने बात की ऑफेंस एंड पेनल्टीज क्या क्या थी हमारे medicinal and toilet preparation offences and penalties क्या क्या थी हमारे medicinal and toilet preparation act की। सो, आज से हमारा ये टॉपिक, ये चैप्टर पूरा कंप्लीट होता है। I hope आपने इसके सारे वीडियोस देखे होंगे और आपको समझ में आया होगा। Thank you class.